हाँ जी, गुड इवनिंग। चलो जी, ऑप्शन आपने ख़त्म कर दिया जी, और मुझे टोटल मिलाकर डेरिवेटिव को दो पार्ट में मैंने डिवाइड किया था, मेजर दो पा, दो पार्ट थे। अब बात किसकी होगी? अब बात है पार्ट नंबर टू, जिसको मैं बोल रहा हूँ future contract. Future and forward एक साथ लिख सकते हैं, ठीक है। एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट वैसे सम, बिना समझे तो फ्यूचर समझ में आएगा नहीं आपको, लेकिन फ्यूचर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट फॉरेक्स में बहुत ज़्यादा कवर है। फॉरेक्स जब हम पढ़ेंगे, कुछ बच्चों का ये भी आया था क्वेश्चन कि सर ऑप्शन हेजिंग भी तो होता है, होता है जिन्होंने पहले पढ़ रखा है उनका ये कहना है कि डेरिवेटिव कर दिया, पूरा ऑप्शन समझा दिया, पर ऑप्शन हेजिंग कहाँ है? ऑप्शन हेजिंग है बेटे फॉरेक्स में, फॉरेक्स में कवर होगा, क्योंकि इसलिए मैं डेरिवेटिव के बाद फॉरेक्स उठाता हूं क्योंकि उसमें ऑप्शन हेजिंग मुझे कवर करना है। तो आप चिंता ना करो, पूरा की पूरा सिलेबस कवर रहेगा, ठीक है। आपको टेंशन नहीं लेना, टेंशन मेरा है, आपका एक एक पॉइंट कवर रहेगा, ठीक है सर। तो स्टार्ट करें। यस, अब सुनना, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट या फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में होता क्या एक्चुअल में। राम और एक पर्सन ले लेते हैं श्याम। हालांकि थोड़ा बहुत डिस्कशन किया था स्टार्टिंग में। राम श्याम, आज गोल्ड का रेट क्या चल रहा है? सर आज गोल्ड का रेट चल रहा है फिफ्टी फाइव थाउजेंड पर तोला बोलते, तोला, तोला तो नहीं, दस ग्राम लिख देता, ठीक है। दस ग्राम का भाव चल रहा है पचपन हजार रुपए। आज की डेट कौन सी है सर? आज मन से बोल रहा हूँ, ठीक है, पता लगा आप गोल्ड का रेट पता कर रहे हो, कोई मतलब नहीं है सर। आज की डेट मान लो पाँच जून, ठीक है, आज की डेट है पाँच जून, और आज गोल्ड का रेट क्या चल रहा है? पचपन हजार। अब दो अलग-अलग पर्सन है, दो अलग-अलग पर्सन को अलग-अलग ओपिनियन हो सकती है। मैं पूछ रहा हूं कि बताओ तीस छः को गोल्ड का प्राइस जो 55,000 था वो बढ़ेगा कि कम होगा? आज रेट है 55,000, 30 जून को गोल्ड का रेट क्या होगा? गोल्ड भी हो सकता है, कमोडिटी तो ले रहा हूं मैं, कमोडिटी फ्यूचर स्टॉक भी हो सकता है, करेंसी भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। रेट में गोल्ड एक एग्जाम्पल, शेयर भी हो सकता है, ठीक है, हम यहाँ शेयर की बात करेंगे। तो सर राम को क्या लग रहा है? राम को ऐसा लग रहा है कि गोल्ड का प्राइस बढ़ जाएगा और श्याम को लग रहा है कि गोल्ड का प्राइस गिर जाएगा। कौन सी डेट की बात हो गई? तीस छः। तो इन दोनों के बीच एक कॉन्ट्रैक्ट हो जाने दो। कॉन्ट्रैक्ट, इसको क्या लग रहा है? प्राइस बढ़ जाएगा, 55,000 से ऊपर चला जाएगा। तो एक कॉन्ट्रैक्ट होगा जिसमें Shyam will sell gold to Ram at rupees, कितने में बात हो गई आज के रेट में कि ठीक है भाई 55, ये 55 के अलावा 56 भी हो सकता है, मैं 57 कर देता हूं क्योंकि कुछ बच्चों को ऐसा लगेगा कि जो आज का प्राइस है उसी पे कॉन्ट्रैक्ट होगा, जरूरी नहीं। तीस छह को क्या प्राइस होगा हमको ये नहीं मालूम, पर हमने एक प्राइस डिसाइड कर लिया कि 57,000 से ऊपर गोल्ड का प्राइस जाएगा। ऐसा कौन बोल रहा है? राम। और श्याम बोल रहा है नहीं भाई नहीं जाएगा, कम हो जाएगा। तो राम कह रहा है कि ठीक है श्याम, आप हमें गोल्ड बेच देना 57,000 में बेच देना, 55 भी हो सकता है जो आज का प्राइस है, पर ये फ्यूचर का प्राइस है, मतलब डिलीवरी कौन लेगा? राम। किससे लेगा? श्याम से। कब लेगा? तीस छह को। कितने में? 57,000। बुक की लैंग्वेज डिस्कस कर रहा हूं पहले मैं, बुक की लैंग्वेज बात हो गई। यस, जो रेट है ना ये वाला जिस पे बात हुई है, इसको बोला जाता है फॉरवर्ड रेट। ठीक है, वैसे फॉरेक्स में डिस्कशन होगा, ठीक है सर, ओके, ठीक है। आज क्या किसी के पास गोल्ड है? नहीं, ना तो राम के पास है ना तो श्याम के पास है। बस एक कॉन्ट्रैक्ट हुआ, कॉन्ट्रैक्ट हो रहा आज और प्राइस आज ही डिसाइड हो गई। ठीक है सर, गोल्ड का रेट तीस छह को अगर, तीस छह को अगर 59,000 हो गया तो, तो राम खरीदेगा कितने में? 57,000 में, और मार्केट में कितने का बेच देगा? 59,000 का। बोलो राम को कितने का प्रॉफिट? 2,000 का। और श्याम को लॉस है, श्याम को 59,000 से मार्केट में खरीदना पड़ेगा और 57,000 में डिलीवरी कर देगा, तो इसको लॉस है। और कितने रुपए का लॉस है? 2,000।
ठीक है, ठीक है। सर गोल्ड का रेट अगर, अगर 54,000 हो गया तो 54,000 होगा तो राम जाएगा ही नहीं, ऐसा अब नहीं चलेगा। एक ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट था जिसमें चलता था ये सब कि राम चाहो तो ऑप्शन, राम के पास ऑप्शन हुआ करता था। फॉरवर्ड में ऐसा नहीं है, फॉरवर्ड में कॉन्ट्रैक्ट हुआ भाई तो राम आपको खरीदना ही पड़ेगा, चाहे रेट कम हो जाए चाहे रेट ज्यादा हो जाए। तो यहाँ अब राम को लॉस हो जाएगा, कितने का लॉस हो जाएगा? लॉस हो जाएगा 50 से माइनस थ्री थाउजेंड का, और इसको प्रॉफिट हो जाएगा 3,000 का। सीधी सी बात है। क्या समझ में आया सर? समझ में ये आ गया कि इसमें तो प्योर आपको सट्टा लगाया, आपने कॉन्ट्रैक्ट किया है, ठीक है, यहाँ तक ठीक है सर। तो इससे अच्छा तो फिर ऑप्शन है, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट से ऑप्शन ज्यादा अच्छा है ना सर। बेटे ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट में राम को कुछ पैसे एडवांस में देना पड़ता था जिसको बोलते थे प्रीमियम, उसमें पैसा एक्स्ट्रा लगता था, वो पैसा गया, वो मिलना नहीं है, this is premium, उसका कॉस्ट हुआ करता था। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में ऐसा कुछ नहीं, किसी को कुछ नहीं देना है, ठीक है। तो अगर आपको ऐसा लग रहा कि ऑप्शन अच्छा है तो उसमें प्रीमियम देना पड़ता था, खर्च भी तो थे, इसमें तो कोई खर्च ही नहीं। हाँ, इसमें प्रॉफिट हो रहा तो इसमें लॉस भी हो सकता है। अच्छा, एक्चुअल में सर होता क्या है, ऐसे ही होता कि ऐसे भी होता है, इसको बोलते हैं फिजिकल डिलीवरी। एक्चुअल में डिलीवरी ले रहे हैं, लेकिन अल्टरनेटिव कैश सेटलमेंट भी हो सकता है। सर कैश सेटलमेंट कैसे होता है? कैश सेटलमेंट ऐसे होता है कि ये क्या बोल रहा है, रेट 57,000 से ऊपर जाएगा, मतलब ये बैटिंग कर रहा है किस तरफ, अपसाइड बैटिंग, रेट बढ़ेगा, और ये भी बैटिंग कर रहा है पर किस तरफ, डाउन साइड बैटिंग, रेट गिरेगा। It means इसको जो पोजीशन है इसको कौन सा पोजीशन बोलेंगे सर? इसको लॉन्ग पोजीशन बोलेंगे, लॉन्ग पोजीशन, ये तो हमको मालूम है। और सर इसको कौन सा पोजीशन बोलेंगे? इसको बोलते हैं इसका शॉर्ट पोजीशन। शॉर्ट सेलिंग नहीं, वो अलग है, उसमें भी शॉर्ट ही पोजीशन है, पर यहाँ मैं बात कर रहा हूँ शॉर्ट पोजीशन का स्पेशली। बढ़ेगा तो ये जीतेगा, कम होगा तो ये जीतेगा। और कितने पे बात हो गई है? बात हो गई है 57,000 पे, ठीक, ठीक है सर। अगर रेट 59,000 है तो बोलो कौन जीत गया सर? 2,000 से जीत हुई, किसकी जीत हुई? राम की। तो श्याम कोई गोल्ड वोल्ड ले गया और राम बोलता मुझे गोल्ड भी नहीं चाहिए, वैसे भी तो मेरे 2,000 का फायदा है, तो श्याम आप भी क्यों टाइम पास कर रहे हो, आप मुझे 2,000 रुपए दे दो, खत्म करो कहानी। बात आपको 2000 का ही लॉस होने वाला है ना, ऊपर से ट्रांजेक्शन कॉस्ट अलग लग जाएगा। एक काम कीजिए, आप 2000 रुपए मुझे दे दीजिए, that's it. ना आप गोल्ड खरीदो, ना मैं गोल्ड बेचूं, ना मैं गोल्ड खरीदूं। गोल्ड को तो गोल्ड से हमें कोई लेना देना नहीं है, बस हमने शर्त लगाया था, वो शर्त में जीत गया और मुझे 2000 मिल गए।
सर अगर 54,000 हो गया तो 54, तो 57 से 54 हो गया, 50 से तो 3,000 का लॉस हो गया। किसको? राम को। अगर मैं कहूँ फिजिकल क्या होगा, फिजिकल ये गोल्ड खरीदेगा, कितने में खरीदेगा, 57 में, मार्केट में 54 में बेचेगा, ये कहानी हुई। पर सीधी सी बात यह है कि यार 3,000 का प्रॉफिट है, इसको प्रॉफिट है, इसको लॉस है, ये 3,000 इसको दे देगा, that's it. This is physical delivery भी पॉसिबल है फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में, क्योंकि फॉरेक्स में आपको फिजिकल डिलीवरी ही सिखाऊँगा मैं। और कैश सेटलमेंट भी होता है। कैश सेटलमेंट तो मैं आपको सब दिखा दिया, शर्त लगी हुई है, जो जीता उसको पैसा मिल जाएगा, जो हारा वो पैसा दे देगा, बात खत्म हो जाएगी। ठीक है जी, ठीक है। पर उसमें ऑप्शन में ऐसा नहीं होता था, ऑप्शन में जीतेगा फायदा, इसकी बात करो ऑप्शन राइटर की, तो इसको क्या बोलते हैं, कुछ इनका भी तो नाम होना चाहिए, इसको बोलते हैं फॉरवर्ड बायर, और इसका क्या नाम है, फॉरवर्ड सेलर, फॉरवर्ड बायर। यहाँ दोनों का ऑब्लिगेशन है, लेकिन ऑप्शन में ऐसा नहीं होता था। ऑप्शन में जो ऑप्शन होल्डर होता था, ऑप्शन होल्डर, उसका राइट बट नॉट ऑब्लिगेशन होता था, ऑब्लिगेशन नहीं होता था, पर ऑप्शन जो राइटर होता था उसका ऑब्लिगेशन होता था। ठीक है जी, ठीक है सर, बात समझ में आ गई हमको। यहाँ तक बात समझ में आई क्या? काफी कुछ मैंने बात कर लिया आपसे। और एक, और एक होता है फॉरवर्ड के अलावा और एक होता है फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट। सर उसमें है क्या, यहाँ गोल्ड भी हो सकता है, यहाँ शेयर भी हो सकता है, ऐसा कुछ नहीं है कि गोल्ड ही होगा, शेयर भी हो सकता है। ठीक है, अब ध्यान से समझना बेटा, ये इंपॉर्टेंट है। राम और श्याम, और बीच में है स्टॉक एक्सचेंज। ठीक, अभी गोल्ड का जो कॉन्ट्रैक्ट हो रहा था वो फेस टू फेस हो रहा था। यहाँ भी गोल्ड का कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है, शेयर का भी कॉन्ट्रैक्ट, तो फेस टू फेस नहीं होगा, बीच में कौन रहेगा, स्टॉक एक्सचेंज। बोलेगा कि यार आप एक दूसरे को कहाँ ढूंढोगे, तो चलो ना बीच में मैं आ जाता हूं। अब भी शर्त ही खेली जाएगी, शर्त ही लगाई जाएगी, लेकिन जो बैटिंग होगी वो स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू होगी, बस इतना ही अंतर है। ठीक है सर। और सर शर्त लगी, शर्त कितने की लगी जरा देखते हैं।
मान लो रिलायंस का शेयर आज प्राइस कितना है, मान लो आज प्राइस है एक हजार। राम को लग रहा है कि शेयर का प्राइस एक हजार से ज्यादा और श्याम को लग रहा है एक हजार से कम। और डेट आज की कितनी है सर? है आज की पांच जून, तो शर्त लगी है तीस जून। बस इसका कौन सा पोजीशन है? लॉन्ग पोजीशन। और इसका कौन सा पोजीशन हुआ? शॉर्ट पोजीशन। एक हजार से ऊपर जाएगा तो राम जीतेगा और एक हजार से कम होगा तो श्याम जीतेगा। तो भाई अंतर क्या है फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट और फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में? सर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट जो होता है वो ओवर द काउंटर होता है। ओवर द काउंटर मतलब आमने सामने, जबकि फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट जो होता है वो एक्सचेंज ट्रेडेड होता है, स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू होता है। यहाँ तक बात समझ में? फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में देखा जाए तो फिजिकल डिलीवरी पॉसिबल है, होता ही है अक्सर फिजिकल डिलीवरी, पर फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में फिजिकल डिलीवरी नहीं होती है। किसके थ्रू होता है? स्टॉक एक्सचेंज। जनरली इसका कैश सेटलमेंट होता है, ठीक है, काफी कुछ, ठीक है। जनरली फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कहाँ यूज किया जाता है, ध्यान से समझना। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट अब और समझाने की कोशिश करूं मैं फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट के। मान लो ये बैंक, ठीक है सर, बैंक आज डॉलर का रेट क्या चल रहा है? मान लो आज डॉलर का रेट चल रहा सत्तर रुपए। मुझे ऐसा लग रहा है कि यार तीन महीने बाद मुझे डॉलर की जरूरत पड़ेगी, वो जो मैं इंपोर्ट कर रहा हूं तो मुझे डॉलर देना पड़ेगा और मुझे करीब करीब एक लाख डॉलर पे करना पड़ेगा। एक लाख डॉलर मुझे पे करना है और आज पे करना है कि नहीं, कब पे करना है? तीन महीने बाद। तो क्या मैं आज डॉलर खरीद के रख सकता हूं? नहीं। फेमा बीच में जाता, बोले आप आज डॉलर नहीं खरीदोगे, जब आपकी को जरूरत है तब, जब आपको पहुंचाना है तब आप डॉलर खरीदोगे। इट मीन्स वो फॉरेक्स में पड़ेगी कि वो किस तरह से ट्रांसफर होता है। पर समस्या इसको क्या है राम को? राम को समस्या ये है कि डॉलर का रेट जो सेवेंटी चल रहा है ये बढ़ ना जाए, टेंशन है ना आंसर। तो उसको रिस्क है, यस, किस बात का रिस्क है, कहीं बढ़ ना जाए। तो ये बैंक के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट कर लेता है जिसका नाम होता है फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, कि मैं डॉलर खरीद लूंगा और मैं डॉलर एक डॉलर जो भी आपका फॉरवर्ड रेट है उस पर खरीद लूंगा। इट मीन्स फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में क्या फिजिकल डिलीवरी होती है? यस। और फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट क्या हेज करने के लिए किया जाता है? फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट भी हेज करने के लिए किया जाता है, पर वो हम बाद में समझ, हेजिंग समझ रहे हो ना? हाँ, मैंने रिस्क से बचने के लिए। कुछ बोलते यार ये तो सट्टा है, इससे क्या फायदा, ये बंद कर देना चाहिए। क्यों बंद करना चाहिए यार, ऐसे में तो ये लोग मर जाएंगे।
सट्टा नहीं है, आप उसको अपनी नजरों से देख रहे हो, मेरी नजरों से तो सट्टा है, पर उसका यूज कहीं और किया जा सकता। पॉजिटिव सोचो, पॉजिटिव, ठीक है सर। तो मैं इसकी बात कर रहा था, ठीक है। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट का थोड़ा सा बताया, कुछ बोलते सट्टा है, ऐसा कुछ नहीं, यहाँ तक समझ में, ठीक है। तो चलो राम कहता कि चलो जी बैटिंग करें, करते हैं। Ram batting, contract to buy, और ये क्या बोल रहा है, कॉन्ट्रैक्ट टू सेल। अगर मैं सीधी सीधी बात, it means ये क्या बोल रहा है, कॉन्ट्रैक्ट टू बाय, मतलब, अ, इसका कौन सा पोजीशन लॉन्ग और इसका कौन सा पोजीशन शॉर्ट, बीच में कौन है, स्टॉक एक्सचेंज। यहां तक ठीक है। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट और फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में अंतर पूछता है तो हमें आना चाहिए कि क्या अंतर होता है। तो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट और फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में दो अंतर आपको समझ में आए। पहला क्या सर, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में ओवर द काउंटर होता है, आमने सामने, और फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में बीच में कौन होता है, स्टॉक एक्सचेंज। एक अंतर तो ये हो गया। अभी और आगे आगे चलते जा रहा हूं, बात समझ में। चलो, तो राम ने कहा कि मुझे शर्त लगाना है, रिलायंस का शेयर क्या क्या है, बढ़ने वाला है। और श्याम बोलता है कि चलो मैं भी शर्त लगाने को तैयार हूं, रिलायंस का शेयर कम होगा। तो बोले लगी शर्त। और राम से पूछता है स्टॉक एक्सचेंज कितने शेयर का शर्त लगाना है, बोलते मैं ना दो शेयर का शर्त, दो शेयर पे। बोले ऐसा नहीं होता स्टॉक एक्सचेंज बोलता, आपके हिसाब से आप दो शेयर पे चार शेयर पे शर्त नहीं लगा सकते, एक स्पेसिफिक लॉट साइज होता उस पे शर्त लगाना पड़ेगा। मतलब एक मन से बोल रहा हूं कि भाई आपको कम से कम एक लॉट में पचास शेयर्स होते हैं, तो आपको पचास शेयर्स पे शर्त लगाना पड़ेगा। आप अपने हिसाब से कस्टमाइज नहीं कर सकते, हमारा स्टैंडर्ड लॉट साइज है, उस स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड के हिसाब से ही आपको काम करना पड़ेगा। जबकि फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में अगर मुझे डॉलर एक लाख नहीं, मुझे डॉलर एक लाख पांच हजार की जरूरत है तो भी हम कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं। It means ये कस्टमर के हिसाब से तय हो जाता है। लेकिन फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में ऐसा नहीं होता, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट स्टैंडर्डाइज होता है। ठीक है, ठीक है सर। तो फॉ-, सर, अ, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट जो साढ़े तीन बजे की बात कर सकते कर सकते हैं कस्टमाइज्ड, पर फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट तो साढ़े तीन बजे के बाद हो ही नहीं सकता, स्टॉक एक्सचेंज बंद हो जाता, मार्केट क्लोज। ठीक है सर, अंतर आता है इसलिए मैं ये आपको डिस्कस कर रहा हूं। अगर डिफरेंस नहीं आता है और आ सकता है, इसलिए प्लीज आप ध्यान दोगे, ठीक है। और प्रैक्टिकल पार्ट के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही है। इन्होंने कहा चलो लग गई शर्त, एक हजार इंटू पचास, तो पचास शेयर पे शर्त लगी। अब सुनना ध्यान से, सुनोगे सुनोगे। अगर शेयर का प्राइस, लिखना कुछ नहीं है, ग्यारह सौ हो गया, तो बोलो कौन जीत गया? एक हजार से ग्यारह सौ हो गया, कौन जीता? सर राम जीता। कितने से? सौ रुपए से, एक शेयर पे सौ रुपए, तो पचास शेयर पे सौ इंटू पचास, पांच हजार रुपए। ये पांच हजार से जीत गया और ये पांच हजार से हार गया। कब की बात है सर? ये तीस जून की बात है, मान लो तीस जून। कौन किसको पैसा देगा? सर श्याम राम को पैसा देगा? नहीं, श्याम सर स्टॉक एक्सचेंज को पैसा देगा और स्टॉक एक्सचेंज राम को पैसा देगा। हो गया ना सर, यही तो बोलना चाहते हो, यस। लेकिन सुनो एक बात, जैसे ही राम पांच हजार रुपए जीता तो राम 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 किसके पास जाएगा पैसों के लिए? स्टॉक एक्सचेंज के। और स्टॉक एक्सचेंज किसको फोन लगाएगा? श्याम को। और मान लो श्याम का मोबाइल बंद आ रहा है, अब क्या करें? दिक्कत यही तो थी ऑप्शन में भी, वहां भी तो श्याम का मोबाइल बंद आ सकता था, तो बदले में स्टॉक एक्सचेंज इनिशियल कुछ पैसे जमा करवाता है, जिसको आप क्या बोलते हो? मार्जिन। याद है? हाँ सर, याद आ गया, ठीक है सर, हाँ सर याद आया, ये मार्जिन जमा करता था और ये तो प्रीमियम दे ही देता था। हाँ लेकिन अब सुनो ना बेटे, अब सुनो ध्यान से, अगर प्राइस मान लो तीस छह को आठ सौ रुपए हो गया, तो अब कौन जीत गया? ये जीत गया कितने से? दो सौ, दो सौ इंटू पचास, दो सौ इंटू पचास कितने से? एक हजार, एक हजार के दस हजार, दस हजार, बाप रे बाप, दस हजार रुपए से जीता। कौन जीता? श्याम। तो ये किसको फोन, किसके पास जाएगा? स्टॉक एक्सचेंज। स्टॉक एक्सचेंज अब किसको फोन लगाएगा? राम को। क्या राम का भी मोबाइल बंद हो सकता है? यस, ऑप्शन में ऐसा नहीं होता था ऑप्शन में, क्योंकि वो प्रीमियम उसका तो लॉस हो ही नहीं सकता था ना ऑप्शन में, यार बढ़ेगा तो एक्सरसाइज, गिरेगा तो लैप्स, लेकिन यहां तो भाई इसको इससे भी तो पैसे वसूल करेगा स्टॉक एक्सचेंज, तो इसको भी शुरू में मार्जिन जमा करना पड़ेगा। हालांकि मार्जिन का पैसा वापस मिल जाएगा, it mean जितना भी मार्जिन जमा करेंगे दस हजार प्लस करके इसको हम वापस कर देंगे, और इसका दस हजार मार्जिन से काट के इसको पैसे वापस कर देंगे। मार्जिन मतलब सिक्योरिटी डिपॉजिट टाइप का। ठीक, ठीक है सर। तो सर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में भी म-, मतलब सर ये आपस में डिफॉल्ट कर सकते हैं, कर सकते थे, पर मार्जिन जमा कर दिया तो कोई डिफॉल्ट नहीं कर सकता, फोन बंद नहीं कर सकता, करेगा तो करे, हमें क्या फर्क पड़ता है। लेकिन फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट की बात करो, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में कौन किसके पास क्या जमा करेगा, बीच में तो कोई है ही नहीं है, तो मार्जिन कैसे जमा होगा, दिक्कत यही है। तो बात इतनी सी है, क्या यहाँ एक दूसरी पार्टी डिफॉल्ट कर सकती है? यस, काउंटर पार्टी डिफॉल्ट कर सकती है फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में सामने वाली पार्टी। हालांकि आपको यहाँ भी डिफॉल्ट, सर कॉन्ट्रैक्ट कैसे कैंसिल हो सकता है, आपको कोर्ट वगैरह जाना पड़ेगा, कोर्ट जाना पड़ेगा, पर तुरंत में तो डिफॉल्ट हो गया। पर फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में क्योंकि मार्जिन मनी जमा करवा रहे हो तो डिफॉल्ट के चांसेस कम है, चांसेस क्या है ही नहीं है डिफॉल्ट, ठीक है।
फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट और फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में कितना अंतर समझ में आ गया। पहला, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कैसे सर, वो ओवर द काउंटर होता है, और फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट सर वो एक्सचेंज ट्रेडेड होता है, बिल्कुल सही। दूसरा सर, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कस्टमाइज्ड होता है कस्टमर के हिसाब से, जबकि फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट जो है वो स्टैंडर्डाइज होता है, स्टैंडर्ड, ठीक है। तीसरा सर, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में कुछ जमा नहीं करना होता, मार्जिन वार्जिन, जबकि फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में सर मार्जिन का रिक्वायरमेंट होता है, ठीक है। तो किसमें डिफॉल्ट हो सकता है सर? फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में काउंटर पार्टी डिफॉल्ट कर सकती है, जबकि फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में काउंटर पार्टी डिफॉल्ट नहीं कर सकती, बिल्कुल, क्योंकि मार्जिन जमा है। चार तो अंतर वैसे ही हो गया, ठीक है। और भी बात करो, किसमें लिक्विडिटी ज्यादा होती होगी? लिक्विडिटी सोचो, लिक्विडिटी का मतलब, मतलब यार मैंने कॉन्ट्रैक्ट किया, ये पेपर मेरे पास है, मैंने गोल्ड बेचने का कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, गोल्ड पे बैटिंग कर लिया कि ये प्राइस बढ़ेगा और ये पेपर मेरे पास है, क्या इसको मैं ट्रांसफर करके कैश ले सकता हूँ? मैं कहता हूँ यार चलो मैं बैटिंग कर रहा हूँ, मेरी जगह आप कर लो बैटिंग प्लीज। क्या फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में ऐसा होता है? नहीं, बहुत मुश्किल से ऐसा होता होगा, लिक्विडिटी बहुत कम होती है। इट मीन्स इस पेपर को कैश में आप कन्वर्ट नहीं कर सकते, ठीक है। जबकि फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में ऐसा होता है, वो कैसे होगा वो मैं आपको समझा दूंगा, ठीक है। लिक्विडिटी के बाद रूल्स रेगुलेशंस किस में ज्यादा होते हैं कि सोचो सर, रूल्स एंड रेगुलेशंस सोचो ना भाई सर, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में ज्यादा हो क्योंकि स्टॉक एक्सचेंज इन्वॉल्व है उसमें। यस, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में रूल्स रेगुलेशंस ज्यादा होते हैं, ठीक है, ठीक है। हल्का हल्का मैंने आपको आइडिया दिया कि आप फॉरवर्ड और फ्यूचर में अंतर आ जाए तो कैसे करना है। अभी आगे और सम, अब, अब, अब मुद्दे की बात है, अब काम की चीजें बिल्कुल ध्यान से समझो। चलो भाई, तो रिलायंस का एक हजार शेयर्स, एक हजार रुपए प्राइस है और पचास शेयर्स पे बैटिंग करना है, ठीक है। राम और श्याम, और आज की डेट कौन सी है? पांच जून। राम कहता है और श्याम कहता है कि ठीक है हम बैटिंग करने को तैयार हैं, और सौदा जो कटेगा या फिर कौन सी डेट तक के लिए कॉन्ट्रैक्ट हो रहा, मान लो तीस जून के लिए कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, ठीक है, ठीक है सर। क्या इन दोनों को मार्जिन जमा करना पड़ेगा? यस सर, मार्जिन हम जैसे मुझे ये फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट करना है तो क्या मार्जिन जमा करने के लिए मुझे स्टॉक एक्सचेंज जाना पड़ेगा? बेटे आपको स्टॉक एक्सचेंज नहीं, आप अपने ब्रोकर के पास जमा कर दो बस, और श्याम अपने ब्रोकर के पास जमा कर देगा। आपको मार्जिन आपने जिससे भी लिया होगा, जिसका भी आपके पास पोर्टल होगा उसके हिसाब से काम कर लीजिए। जीरोधा है, वहां आपका मार्जिन जमा रहता है, वहीं से सब डिडक्ट हो जाएगा, क्यों टेंशन, आजकल तो ऑनलाइन हो गया पूरा काम ऑनलाइन, ठीक है सर, ब्रोकर के थ्रू। चलो देखते हैं क्या होगा।
और ज्यादा प्रैक्टिकल करने की कोशिश मत करना, पढ़ लो पहले, पहले पढ़ लो, उसके बाद जितना ट्रेडिंग करना करो, कोई दिक्कत नहीं। खुद ही नहीं करोगे, मैं जानता हूं यार, वो शुरू में शौक लगता है। तो एक हजार इंटू पचास, अब देखते हैं कि इनको मार्जिन कितना जमा करना पड़ेगा। स्टॉक एक्सचेंज का ये कहना ट्वेंटी परसेंट भाई मार्जिन जमा करना है आपको, तो देखते हैं, मन से बोल रहा हूँ ट्वेंटी परसेंट, एक हजार इंटू पचास इंटू ट्वेंटी परसेंट, दस हजार रुपये। तो आज कौन सी डेट है, पाँच छः, दस हजार जमा कर दिया राम ने और दस ही हजार किसने जमा कर दिया, श्याम ने। और आज प्राइस क्या चल रहा है, एक हजार, ठीक है, फ्यूचर प्राइस है। और राम क्या कहता है कि यार एक हजार से बढ़ेगा, श्याम कहता है एक हजार से कम होगा। अब ध्यान से समझना सारी चीजें, अब काम की चीज है। अगले दिन प्राइस हो गया, अगले दिन प्राइस हो गया, कौन सी डेट है, छह तारीख को अगले दिन प्राइस हो गया सर एक हजार दस। बोलो कौन जीत गया, राम जीत गया दस रुपए से। अगले दिन, हालांकि कौन सी डेट तक हमें काम करना है, तीस छह तक काम करना है, पर राम अगले दिन ही जीत गया और कितने रुपए से जीत गया, दस रुपए, खुशी का ठिकाना नहीं। और दस इंटू एक हजार, दस इंटू एक हजार कितना होता है, एक हजार नहीं, दस इंटू पचास, दस इंटू पचास, पांच सौ रुपए से जीता है राम और ये हारा है पांच सौ रुपए से, माइनस प्लस पचास शेयर से ना। तो सर होगा क्या, अगले दिन क्या होता है, स्टॉक एक्सचेंज डेली डेली जो है ना मार्जिन में एडजस्टमेंट कर लेता है। मतलब सर वो भाई साहब क्या करता है, बोले यार राम कितने से जीत गया, बोले राम जीत गया पांच सौ रुपए, तो उसके मार्जिन अकाउंट में पांच सौ प्लस कर देता है और इसके मार्जिन में पांच सौ माइनस कर देता है। तो यहाँ टोटल कितना हो गया, तो इसके पास दस हजार पांच सौ रुपये हो गया और इसके पास नौ हजार पांच सौ रुपये। नेक्स्ट डे ये काम कर देता है। ठीक है सर, ये तो अच्छा काम है, हालांकि किसी को कुछ देना वेना नहीं है, पर ये काम कर सकता है। सर राम कितने से जीता, पांच सौ, चलो अभी और अगले दिन उसके बाद प्राइस हो गया एक हजार बारह, मन से बोल रहा हूं अगले दिन मतलब सात छह को प्राइस हो गया एक हजार बारह, फिर जीता। अब बोलो कितने रुपए से जीता सर, बारह रुपए से। गलत गलत गलत, रीप्राइसिंग हो गया। फ्यूचर प्राइस पहले ये था, फ्यूचर प्राइस ये माना जाएगा, इससे कंपैरिजन करोगे आप। अच्छा सर, तो सर दो रुपए से जीता, दो इंटू पचास मतलब सर सौ रुपए, यस, तो इसके अकाउंट में सौ रुपए प्लस हो जाएंगे, इसके अकाउंट से सौ रुपए माइनस हो जाएंगे। तो बोलो यहाँ कितना जाएगा सर, यहाँ दस हजार छह सौ हो जाएगा और यहाँ कितना जाएगा, यहाँ नौ हजार चार सौ हो जाएगा।
ठीक है, इट मीन्स सर हमको जब भी कंपैरिजन करना है ये वाली प्राइस से कंपैरिजन नहीं करेंगे, नहीं, हमें कभी भी पिछली प्राइस से कंपैरिजन करना पड़ेगा। ठीक है, ठीक है, यहाँ तक बात समझ में आई। तो राम टोटल मिलाकर कितना रुपए अभी जीत चुका है? छह सौ रुपए। क्या ये छह सौ रुपए स्टॉक एक्सचेंज से बोल सकता है कि स्टॉक एक्सचेंज मुझे छह सौ रुपए आप दे दीजिए, प्लीज मुझे दे दीजिए, मेरा छह सौ रुपए जीता, मुझे पार्टी करना है यार, मैं तो जीता हूँ ना, तो मैं क्यों दस हजार छह सौ कब तक वेट करूँगा, मुझे नहीं, मुझे छह सौ तो दे दो अपना। क्या राम ऐसा कर सकता है? यस, मार्जिन विड्रॉ कर सकते हो जितना एक्सेस है, छह सौ एक्सेस है ना, छह सौ विड्रॉ करो, बात खत्म। अच्छा सर ऐसा भी होता है? हाँ भाई हाँ, मार्जिन विड्रॉ किया जा सकता है, याद रखना। ठीक है, हालाँकि क्वेश्चन में अगर कुछ ना बोले, जब हम क्वेश्चन करेंगे मार्जिन के, क्वेश्चन है, प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, ध्यान से समझना, पता लगा कि सोच रहा है थ्योरी चल रहा है यार, छोड़ो ना, आगे बढ़ते, खेल खत्म हो जाएगा आपका। मार्जिन विड्रॉ किया जा सकता है, यहाँ तक बात समझ में आ गई है क्या? यस, पर अभी हम विड्रॉ नहीं कर रहे, और वैसे भी प्रैक्टिकल क्वेश्चन जब आएगी उसमें अगर कुछ ना बोला तो हम मार्जिन विड्रॉ नहीं करेंगे। ओके सर, ठीक है, बात समझ में आ गई, चले आगे। ठीक है सर, चलते आगे। अगले दिन प्राइस हो गया एक हजार ग्यारह, एक हजार बारह से कितना हो गया? एक हजार ग्यारह। तो सर ये तो हार गया, यस, कितने से? पचास से। और ये जीत गए कितने से? पचास से। तो इसका कितना हो गया सर? दस हजार पांच सौ पचास प्राइस, और इसका सर नौ हजार चार सौ पचास। आज की डेट कौन सी थी जब ये हुआ? जब ये हुआ आठ छः। ठीक है, अब सुनना मैं जो बोलने जा रहा हूं। राम सोच रहा है यार पांच तारीख को मैंने कॉन्ट्रैक्ट किया था दस हजार रुपए का, आज की आठ तारीख और हो गए दस हजार पांच सौ पचास। हालाँकि मार्जिन विड्रॉ कर सकते हो, पर राम कहता है यार मुझे रात में नींद नहीं आती भाई, ये पता नहीं प्राइस बढ़ रहा बढ़ रहा तो अच्छा लगा, बताओ देखो यार कल क्या हुआ, कल तो लॉस हो गया दस हजार पांच सौ पचास ही बचा। सुनो ना स्टॉक एक्सचेंज मैं कुछ कहना चाहता हूँ, मैं ना ये कॉन्ट्रैक्ट में पढ़ना नहीं चाहता, मेरा मार्जिन आपके पास कितना जमा है? तो स्टॉक एक्सचेंज बोलता है दस हजार पांच सौ पांच जमा है, पांच सौ पचास रुपए जमा है, तो प्लीज ये one zero five five zero मुझे वापस कर दो, मेरा पैसा मुझको वापस कर दो, और अब मुझे खेलना ही नहीं है, ये शर्त ही नहीं खेलनी, बात खत्म। जो क्योंकि देखो कल रात में क्या हुआ, अब मुझे नहीं करना है, ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं करना, ये कॉन्ट्रैक्ट खत्म करना है, कॉन्ट्रैक्ट को स्क्वायर ऑफ करना है, सौदा काटना है, सौदा, सौदा खत्म करना है। क्या राम ऐसा कर सकता है, हालाँकि डेट अभी तीस छह है, लंबा जाना है आपको, पर क्या ऐसा किया जा सकता है कि नहीं? कॉन्ट्रैक्ट कब, कौन सी डेट का था? तीस छह का, पर हम दस इसी डेट में कॉन्ट्रैक्ट खत्म करना चाहते हैं। राम ऐसा कर सकता है। श्याम कहता है सुनो मुझे कोई कॉन्ट्रैक्ट खत्म नहीं करना भाई, हो गया बर्बाद हो जाने दो, पर अभी बर्बादी मेरी ठीक होने वाली है, देखो पचास रुपए का फायदा है, आगे और भी फायदा होगा मुझे मालूम है, अब बढ़ेगा प्राइस। ये तो, ये तो भाई साहब इसको पता लग गया ना कि यार मेरा लॉस होने वाला, अब दिक्कत इसलिए भाग रहा है, भाग जाने दो उसको, मुझे क्या लेना देना इससे, मुझे तो स्टॉक एक्सचेंज, मुझे खेलना और तीस छह तक खेलना। श्याम तो अड़ गया, पर राम कहता भाई मुझे जाना, किया करे तो क्या करे, क्या ऐसा किया जा सकता है? यस किया जा सकता है। और राम की जगह स्टॉक एक्सचेंज कुछ ऐसा जुगाड़ करेगा कि राम को हटा देगा और राम की जगह आ जाएगा क्या नाम, मोहन। मोहन, और अब वो खेलेगा। अच्छा सर हाँ, और उसको क्या लग रहा होगा दुनिया में राम के अलावा, राम तो भाग रहा है, भाग जाने दो, कोई ना कोई तो होगा जिसको ऐसा लग रहा प्राइस बढ़ेगा। यस मोहन, तो हमने कहा चलो मोहन आप खेलो, अब दिक्कत क्यों है, राम को हटाओ मोहन को लाओ, और मोहन फिर स्टार्ट कर दिया। और अब उसने भी कुछ मार्जिन जमा किया होगा, इसने निकाला, तो मान लो मोहन ने जमा कर दिया, मान लो दस हजार पांच सौ पचासी, दस हजार पांच सौ पचास मोहन से लेके स्टॉक एक्सचेंज ने किसको दे दिया, राम को दे दिया, कहा आप चलते बनो, वो गया। अब दस हजार पांच सौ पचास मार्जिन है कि नहीं है? है अभी भी, पर ये मार्जिन अब किसका है, मोहन का है, टेंशन ही नहीं। और प्राइस कितना था, एक हजार ग्यारह, अगले दिन एक हजार बारह हुआ, फिर एक रुपए, अब एक रुपए मतलब पचास शेयर, पचास रुपए किसके अकाउंट में प्लस हो गए, अब मोहन के अकाउंट में प्लस हो जाएंगे, और इसके अकाउंट से क्या हो जाएंगे, माइनस हो जाएंगे। और राम ने अपना सौदा काट के निकल गया। ऐसे ही जब श्याम का मन करेगा तो श्याम भी निकल जाएगा, तो श्याम की जगह सोहन खेलेगा, जिसको ऐसा लग रहा है कि प्राइस कम होने वाला। इस तरह से काम होता है फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है। मतलब सब मार, mark to market adjustment, mark to market margin बोलते हैं। मार्क, मार्क का मतलब पहले फ्यूचर प्राइस ये था, अब, अब ये हो गया, अब ये हो गया, इस तरह से मार्क होते जाता, ठीक है। पर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में क्या बीच में आप ऐसा कर सकते हैं? नहीं भाई नहीं, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में आपको ऑन मैच्योरिटी पे भी ही सेटलमेंट होता है, जबकि यहाँ सेटलमेंट पहले भी हो सकता है, ठीक है, ठीक है सर। सर बहुत थ्योरी हो गया, थोड़ा सा प्रैक्टिकल पोर्शन पे चलते हैं। यस, पहले पर जो मैंने आपको बोला है क्या उसे हमें एक बार देख लेना चाहिए, लिखने की जरूरत नहीं है, वो तो मैंने बुक में लिख दिया है, एक बार देख लेना चाहिए उसको। चलो देखिए एक बार।
ये part two forward and future, ठीक है, तैयार हो? तो लिखा forward contract is a contract. पहले फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट के विषय में बताया गया है। Forward contract is a contract between two parties to buy और sell an underlying asset at pre determined price, जिसको आप फॉरवर्ड बोलते हैं, इन फ्यूचर डिलीवरी। कोई दिक्कत नहीं, ये तो आपको आता है पहले से। In forward contract forward buyer is obligated to buy and forward seller is obligated to sell such underlying asset. ठीक है, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कैसे होता? ओवर द काउंटर कॉन्ट्रैक्ट होता, ओटीसी। It means यहाँ क्या बताने की कोशिश किया, दोनों ही पार्टी का ऑब्लिगेशन है। फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है? फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट की ही तरह है, पर ये कैसा होता है? स्टैंडर्डाइज होता है, स्टैंडर्ड लॉट साइज। और ये कहाँ ट्रेड होता है? स्टॉक एक्सचेंज में ट्रेड होता है। और इसमें क्या मार्जिन का रिक्वायरमेंट होता है? यस। और क्या कोई काउंटर पार्टी डिफॉल्ट हो सकता है? नहीं। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि मार्जिन जमा होता है। ठीक है, तो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में देखा जाए तो दो पार्टी होती है, एक का नाम होता है फ्यूचर बायर और एक का नाम होता है फ्यूचर सेलर। फ्यूचर बायर क्या करता है सर? कॉन्ट्रैक्ट टू बाय, या फिर हमारी लैंग्वेज में इसे हम क्या बोलेंगे? अपसाइड बैटिंग, बढ़ने का, या फिर इसको कौन सा पोजीशन बोलेंगे? Long position. और फ्यूचर सेलर क्या करता है सर? कॉन्ट्रैक्ट करता है टू सेल, मतलब डाउनसाइड बैटिंग, या इसको हम क्या बोलेंगे? शॉर्ट पोजीशन बोलेंगे। अंतर आ सकता है forward contract versus future contract, अंतर आ सकता है। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कैसे होता है sir? OTC, over the counter. और ये कैसे होता है? Exchange traded. फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कैसे होता है? कस्टमाइज्ड। कस्टमाइज्ड का मतलब समझ ही गया हो यार, हमें, अ, जितना डॉलर से जितना शेयर्स खरीदना उतना खरीद सकते हैं, पचास शेयर्स खरीदना वो हो सकता है, चालीस शेयर्स वो हो सकता है। कॉन्ट्रैक्ट तो किसी का भी हो सकता है ना, पर स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू काम करोगे तो ऐसे नहीं होगा, स्टैंडर्डाइज होगा। यहाँ कभी भी कर सकते हो, यहाँ साढ़े तीन बजे के बाद कर ही नहीं सकते कॉन्ट्रैक्ट। इसमें क्या मार्जिन लगता है फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में? नहीं। पर क्या फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में? यस, मार्जिन का रिक्वायरमेंट लगता है। क्या यहाँ काउंटर पार्टी डिफॉल्ट हो सकता है? हाँ, क्योंकि मार्जिन नहीं है, जबकि यहाँ नो काउंटर पार्टी डिफॉल्ट। और सेटलमेंट यहाँ कैसे होता है? मैच्योरिटी पर। और यहाँ सेटलमेंट डेली सेटलमेंट होता है, मार्क टू मार्केट सेटलमेंट बोलते हैं। ठीक? और लिक्विडिटी यहाँ लेस लिक्विडिटी, लेस लिक्विडिटी, और यहाँ हाई लिक्विडिटी।
यहाँ रेगुलेशंस कम होते हैं फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में, क्योंकि शेयर होल्डर पब्लिक इन्वॉल्व हो जाती है, स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू काम होता है तो मोर रेगुलेशंस होता है। ये जनरली कहाँ यूज होता है? हेजर्स में। और फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कहाँ होता है? स्पेकुलेशन में। जनरली बोल रहा हूँ, हालाँकि मैं हेजिंग थ्रू फ्यूचर भी करवाऊँगा आपको। ठीक है, ठीक है सर। और एक चीज समझानी है आपको, समझाना जरूरी है, वो है स्टॉक इंडेक्स फ्यूचर, जिसको आप बोलते हो निफ्टी और सेंसेक्स या मार्केट। क्या ये मैंने आपको बेसिक क्लास में समझाया था? यस। अब काम की बात समझना, सेंसेक्स अभी कितना चल रहा है? सर सेंसेक्स है अभी 52,000 पॉइंट्स, मन से बोला ये भी। क्या सेंसेक्स को खरीदा जा सकता है? नहीं। खरीदोगे क्या? खरीदोगे सेंसेक्स में? शेयर्स खरीद सकते हो, सेंसेक्स कैसे खरीदोगे? क्या सेंसेक्स को बेचा जा सकता है? नहीं। पर क्या सेंसेक्स में शर्त लगाई जा सकती है? यस। मुझे ऐसा लग रहा है कि तीस छह को सेंसेक्स बढ़ेगा, राम को ऐसा लग रहा है और श्याम को ऐसा लग रहा है कि कम होगा, लग गई शर्त। तो सेंसेक्स पे शर्त लगाई जा सकती है। It means stock index future का मतलब क्या होता है? Future contract on stock index. Stock index का मतलब यही निफ्टी सेंसेक्स। इस पे फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हो, इस पे आप शर्त लगा सकते हो कि बढ़ेगा कि कम होगा। तो दो चीजें हैं, एक स्टॉक पे भी शर्त लगा सकते हो और निफ्टी या सेंसेक्स स्टॉक इंडेक्स पे भी लगा सकते हो। जब आपको ऐसा लग रहा है कि पर्टिकुलर, अभी और भी बात करता हूं। और सुनो, ये जो स्टॉक इंडेक्स है ये सेक्टर वाइज भी हो सकते हैं, मतलब जैसे bank Nifty, sir bank Nifty मतलब इसमें भी तीस ही कंपनी है लेकिन पूरी बैंक बैंक रहेगी, एच डी एफ सी रहेगी या ये रहेगी इंडस्ट्री वाइज। जैसे IT index जिसमें IT sector की सारी कंपनी रहेगी, और निफ्टी मतलब अलग-अलग सेक्टर। ठीक है, अब सुनना ध्यान से।
मुझे ऐसा लग रहा है कि टिस्को, ध्यान से सुनना, टिस्को, टिस्को का शेयर प्राइस बढ़ेगा, तो किसमें बैटिंग करूँ, स्टॉक फ्यूचर की stock index? Sir stock future. TISCO बढ़ेगा ना, बस ये लग रहा ना, मुझे लग रहा है कि टिस्को में कुछ अनाउंसमेंट होने वाला बड़ा, उसकी वजह से शेयर का प्राइस बढ़ेगा, तो उसमें बैटिंग कर सकते हैं। मुझे ऐसा लग रहा है टिस्को का तो नहीं पता, लेकिन जो IT sector है ना वो बढ़ेगा, क्योंकि जो बजट आ रहा है उसमें IT sector को फायदा होने वाला है, तो IT sector बढ़ेगा पक्का। तो किसमें बैटिंग कर रहे हो सर? IT index में लॉन्ग पोजीशन ले लीजिए। मुझे ऐसा लग रहा है कि किसी सेक्टर वेक्टर को तो नहीं मालूम, किसी इंडस्ट्री का भी नहीं मालूम, पर जो बजट आ रहा है उससे ये जो गवर्नमेंट आने वाला है, इलेक्शन के बाद जो गवर्नमेंट है वो स्टेबल रहने वाला है, तो पूरा जो निफ्टी है ना वो बढ़ेगा। कोविड वैसे भी खत्म हो गया, तो फिर आप निफ्टी में कर लो। It means वो आपको सोचना पड़ेगा कि यार बैटिंग हमको किसमें करना है, ठीक है, हमें क्या लग रहा है उस पर डिपेंड करता है कि आप किसमें बैटिंग कर रहे हैं। ओके, ठीक है। दूसरी बात, अगर मैं स्टॉक में बैटिंग करता हूँ और, और पक्का सर इसका फिजिकल सेटल हो ही नहीं सकता, इसका हमेशा कैश सेटलमेंट होगा, ठीक है ना। दूसरी बात, अगर मुझे ऐसा लग रहा है मैं रिलायंस में पैसा लगाता हूँ, रिलायंस में मुझे ऐसा लग, क्या रिलायंस का शेयर का मैनिपुलेट कर सकते हैं? यस, एक न्यूज आ जाए रिलायंस का शेयर मैनिपुलेट हो जाएगा जबरदस्त ढंग से, प्रॉफिट कम शो कर दिए चल जाएगा, प्रॉफिट कम शो करेंगे तो रिलायंस का प्राइस गिरेगा, मैनिपुलेट किया जा सकता है। अगर मैं कहता हूं किसी ने जबरदस्त ढंग से शॉर्ट पोजीशन ले रखा है, खुद अंबानी ने शॉर्ट पोजीशन ले रखा हूं, मन से बोल रहा हूं, मन से बोल रहा हूं, अंबानी ने शॉर्ट पोजीशन ले रखा करोड़ों रुपए, एक न्यूज ही तो देना है कि यार हम कुछ प्रोजेक्ट बंद कर रहे हैं या फिर हम दोनों भाई अलग हो रहे हैं, मे भी कुछ भी न्यूज, और न्यूज के आने से क्या होगा, प्राइस गिरेगा, और गिरा गिरा तो इन्होंने सौदा काट के निकल गए अंबानी, और अगले दिन क्या हो गया सर, अगले दिन कहा कि वो न्यूज थी वो ठीक ठाक हो गया जो भी था। तो मैंने कहा इसको मैनिपुलेट कर सकते हैं, पर जहां तक बात आती है निफ्टी और सेंसेक्स की, इसमें अंबानी जैसे कई लोग हैं, पचास लोग, तो क्या इसको मैनिपुलेट करना थोड़ा सा मुश्किल है। मैनिपुलेट तो ये भी होता है, ठीक, मैनिपुलेट तो कुछ भी हो सकता है, पर इसको थोड़ा सा मुश्किल है। तो आ सकता है एग्जाम में स्टॉक इंडेक्स फ्यूचर बोलूंगा मैं, तो उसके लिए आप तैयार रहना कि होता क्या है। तो stock index future means future contract on stock index. ये सेक्टर वाइज भी हो सकता है, जैसे बैंक निफ्टी हो गया, IT index हो गया एक्सेट्रा, या फिर it could be on overall market पे भी हो सकता है, जैसे निफ्टी, सेंसेक्स एक्सेट्रा। ठीक, और सेटल कैसे होता है sir? Only in cash, physical delivery possible नहीं होती। और ये ज्यादा लिक्विड होता है स्टॉक फ्यूचर की वजह से। मतलब सर, मतलब बहुत सारी ऐसी कंपनी है जैसे टिस्को हो गया, टिस्को तो चलो तो भी बिकता है, बहुत सारी ऐसी कंपनी जिसके जो प्राइस है वो एक एक महीने से हिले भी नहीं। पर ऐसा हो ही नहीं सकता कि निफ्टी, निफ्टी को खरीदने और बेचने वाले बहुत लोग हैं, जबकि उस पर्टिकुलर कंपनी को खरीदने वाले और बेचने वाले बहुत कम लोग हैं। पक्का बात ये ज्यादा लिक्विड होगा और इसको मैनिपुलेट करना थोड़ा सा मुश्किल है। सर इसको पढ़ाने का उद्देश्य क्या था? पढ़ाने का उद्देश्य ये था क्योंकि आगे आएगा स्टॉक इंडेक्स फ्यूचर बोलूँगा तो कम से कम आपको पता रहना चाहिए कि क्या होता है। हालाँकि वहाँ भी याद दिला दूँगा पर पता रहना चाहिए। सर थ्योरी खत्म करते ना सर, झेल कर नहीं हो रहा है, मैं जानता हूँ आपसे झेल कर नहीं होगा, तो चलो आ जाते हैं प्रैक्टिकल पे। फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में हमें जो प्रैक्टिकल पूछा जाएगा वो तीन तरीके से। Part number one margin, part number two valuation of future, और पार्ट नंबर थ्री बीटा मैनेजमेंट, और एक क्या करेंगे हम कमोडिटी फ्यूचर। इसको मैं चार पॉइंट में बांट सकता हूं फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट को, ठीक है। Margin account, valuation of future, beta management और हेजिंग थ्रू फ्यूचर बोलते हैं, या और एक क्या है कमोडिटी फ्यूचर, ठीक है। प्रैक्टिकल क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है फ्यूचर के, और हम स्टार्ट कहाँ से कर रहे हैं? हम स्टार्ट कर रहे हैं मार्जिन से, मार्जिन, ठीक। तो करें स्टार्ट, यस, पर कुछ चीजें पहले मैं डिस्कस कर दूँ ज्यादा अच्छा है, ताकि मार्जिन पूरी तरह से हमें समझ में आ जाए, पूरी तरह से। सुनना ध्यान से, ध्यान से सुनना, बस दो मिनट सुन लो, उसके बाद क्वेश्चन ही बनाने वाले हैं, ठीक है, तो बात समझ में आ जाएगी। राम स्टॉक एक्सचेंज, श्याम, यहाँ तक ठीक है। कितना प्राइस? एक हजार, एक हजार प्राइस, और कितने शेयर? पचास शेयर, ठीक है। जो मार्जिन जमा करना पड़ेगा वो कितना परसेंट? बीस परसेंट। ये मन से लिखा है, ये जनरली क्वेश्चन में दिया रहता है कि बीस परसेंट मार्जिन जमा करना। इसको कितना मार्जिन जमा करना है? बीस हजार। और इसको भी कितना मार्जिन जमा करना है? बीस हजार। ये जो मार्जिन जमा करते हैं जिस दिन कॉन्ट्रैक्ट होता है, इसको कुछ नाम देते हैं और इसका नाम होता है इनिशियल मार्जिन। इसको बोलते हैं इनिशियल। इनिशियल समझ रहे हो ना? हाँ सर, स्टार्टिंग में जो जमा कर रहे हैं वो होता है इनिशियल मार्जिन। यहाँ तक ठीक है? हाँ बोलो। हाँ। इसके अलावा एक होता है मेंटेनेंस मार्जिन।
और मेंटेनेंस मार्जिन, ये मन से बोला हम बीस हजार, बीस परसेंट वैसे दस हजार होता है, ये लो दस हजार लिख देता हूँ भाई। और मेंटेनेंस मार्जिन हो गया आठ हजार। सर इसका मतलब, इसका मतलब सुनो श्याम और राम, किसी भी हालत में आपका मार्जिन आठ हजार से कम नहीं होना चाहिए, किसी भी हालत में आठ हजार से कम नहीं होना चाहिए, ठीक, ठीक है। और अगर आठ हजार से कम हो गया आपका मार्जिन, हो सकता है आपको लॉस हो, आठ हजार से कम हो गया, क्योंकि डेली बेसिस पे हम मार्जिन का सेटलमेंट एडजस्टमेंट करेंगे, और किसी भी दिन अगर हमें ऐसा लगा कि मार्जिन आठ हजार से कम हुआ तो आपसे के घर से मार्जिन कॉल करना पड़ेगा, आपको मार्जिन लेकर आना पड़ेगा, आपको पैसा लेके आना पड़ेगा, सीधी सी बात है, ठीक है। मान लो इसको एक हजार का लॉस, इसको एक हजार का प्रॉफिट, तो बोलो इसका मार्जिन कितना है नौ, और इसका कितना हो गया ग्यारह। कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत नहीं, आठ हजार से कम नहीं होना चाहिए। मान लो अगले दिन पंद्रह सौ रुपए का लॉस हो गया, तो बोलो कितना आ गया? तो सात हजार पांच सौ। क्या ये मार्जिन मेंटेनेंस मार्जिन से कम हो गया? यस, कम हो गया। तो भाई साहब श्याम आपको और पैसे घर से लेकर आओ, मार्जिन कॉल किया जाएगा। और मार्जिन कॉल कितना किया जाएगा जरा सोच के बताना। किसी को लग रहा होगा सर पांच सौ रुपए, नहीं नहीं नहीं, स्टॉक एक्सचेंज बोलता जब मार्जिन कॉल करेंगे तो इतना लेकर आ जाना कि आपको इसको इनिशियल के बराबर करना पड़ेगा, मतलब आपको पंद्रह सौ रुपए लेके आना पड़ेगा। और बात समझ रहा, जब भी मार्जिन कॉल किया जाएगा आपको मार्जिन वापस इनिशियल तक पहुंचाना पड़ेगा। इसको क्या बोलते हैं? ये जो पंद्रह सौ रुपए लेकर आते हैं इसको बोलते हैं वेरिएशन मार्जिन, वेरिएशन मार्जिन, ठीक है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, जब भी मार्जिन कॉल होगा इससे कम गया तो कॉल हो जाएगा, और कॉल होगा तो इतना कॉल जब मंगवाओगे तो इतना मंगवा लेना कि ये इनिशियल तक पहुंच जाए, ठीक है, ठीक है सर। तो उस हिसाब से देखा तो मार्जिन कितने टाइप के हो गए? तीन, इनिशियल मार्जिन, मेंटेनेंस मार्जिन और एक कौन सा वेरिएशन मार्जिन। एक बार रीड कर ले। Initial margin means margin amount is required at the time of execution of contract, ठीक है। Maintenance margin is minimum margin of amount, margin amount. If initial margin below maintenance margin, initial margin जो था वो दस हजार था और वो धीरे धीरे वो मेंटेनेंस से भी कम हो गया, then then investor has to bring out extra margin, ठीक, एक्स्ट्रा मार्जिन मंगवाया जाएगा। और लास्ट कौन सा मैंने बोला, variation margin. Variation margin, if initial margin is less than maintenance margin, initial margin maintenance से कम हो गया, then investor has to bring extra amount of margin and such extra amount is called variation margin. पर मैंने ये वो जो एक्स्ट्रा अमाउंट है वो, वो कितना कहां तक लेके आना पड़ेगा, इनिशियल तक लेकर आना पड़ेगा, ठीक है। अ, अगर मैं कहूं कि मार्जिन अकाउंट बनाने के लिए आता है तो यस सर, इसका फॉर्मेट बना दोगे कि फॉर्मेट बना सकता हूँ, यहाँ मैं फॉर्मेट बना दूं, पर एक क्वेश्चन करते हैं ना, उससे फॉर्मेट भी ऑटोमेटिक उसी फॉर्मेट में हम काम करेंगे, ठीक है। अच्छा ये भी है, ये तो अच्छी बात। अच्छा और सुनो एक चीज मैं हाँ, एक बात और बताऊंगा। पहला ये इंपॉर्टेंट नोट काम के आपके, margin amount can be withdraw if margin money is more than initial margin, ये मैंने आपको बताया था। अगर क्वेश्चन साइलेंट रहे तो आप क्या मान लेना कि मार्जिन विड्रॉ नहीं करेंगे, हम मार्जिन विड्रॉ नहीं करेंगे। जब भी सौदा काटोगे, स्क्वायर ऑफ करोगे, तो बैलेंस और मार्जिन का अमाउंट रिफंड हो जाएगा। मैंने आपको बताया था कि यार चार ही दिन हुए, वो कहता था कि सर पाँच सौ पचास मुझे वापस कर दो, तो वापस हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। ये लाइन इंपॉर्टेंट है, ये लाइन इंपॉर्टेंट है। वैसे तो इनिशियल मार्जिन गिवन रहता है क्वेश्चन में, पर नहीं दिया हो तो उसको निकालोगे कैसे? Initial margin is equal to average into standard deviation into three. Sir है क्या ये प्लस, सुना ध्यान से, हम क्या करते हैं, हम कहते हैं कि मार्जिन कितना मंगवा है, इतना मंगवा लो भाई कि दिक्कत ना हो। पता लगा एक ही दिन जबरदस्त लॉस हो गया तो जितना मार्जिन था सबकी सब निकल गया। It means बीस हजार जो दस हजार जो जमा कर रहे हैं ना, और एक ही दिन में अगर बीस हजार का लॉस हो गया तो हो गया, वो तो सामने वाला भाग जाएगा पहले ही दिन, आपको मंगवाने का भी टाइम नहीं मिला। तो ऐसे मत करो, बोले मार्जिन सफिशियंट मंगाओ। सफिशियंट मतलब बोले आप कौन सा सामने वाले का देखो किसमें बैटिंग करा, निफ्टी में, तो आप चेक करो कि पिछले दिनों में निफ्टी में एवरेज चेंज कितने का हो गया, एवरेज चेंज, एब्सोल्यूट चेंज लेना है। अब एब्सोल्यूट चेंज मतलब प्लस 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 वाला ही देखो, प्लस माइनस करता हूं मैं, चेंज की बात कर रहा हूं, चेंज कितने का हुआ। तो हमको पता लगा कि जो चेंज हो रहा है ना एवरेज, वो ज्यादा से ज्यादा दस हजार रुपए का चेंज हो रहा है, मन से बोल रहा हूं, दस हजार रुपए से ज्यादा का चेंज नहीं होता डेली। तो बोले दस हजार तो मंगवाऊंगा, ठीक, एवरेज। और बोले डेविएशन कितना है, तो बोले दो हजार। It means कभी कभी ऐसा हुआ कि प्राइस बारह हजार से भी बढ़ गया, मैं पास्ट की बात कर रहा हूं, पास्ट में क्या हुआ था, बारह हजार से भी बढ़ गया, कभी आठ हजार से भी। It means वैसे तो ऑन एन एवरेज दस हजार का चेंज है, पर बारह हजार भी चेंज हो जाता है और आठ हजार भी चेंज हो जाता है। बोले सुनो, तो जितना चेंज होता है उसका 2000 से डेविएशन है ना, उसका तीन गुना ज्यादा मंगवाओ भाई। आप एक काम करो, सोलह हजार रुपए मार्जिन मंगवा लीजिए। इट मीन्स वो समझाने इतना मंगवा लो, जितना एवरेज चेंज हुआ वो प्लस जितना डेविएशन है उससे तीन गुना ज्यादा, इतना सफिशिएंट मार्जिन है आपके पास। ठीक, अगर क्वेश्चन में ये डेटा दिया होगा तो मार्जिन आपको ऐसा निकाल। ठीक है, ठीक, बहुत हो गया। क्वेश्चन उठा रहे हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, तैयार हो, पेन कॉपी कैलकुलेटर आपके पास होना चाहिए। हम्म, चलो बनाए। टोटल मिलाकर तीन क्वेश्चन है, तीन क्वेश्चन में मैं दो क्वेश्चन बनाऊंगा, उसके बाद हम ब्रेक ले लेंगे और उसके बाद अगला पार्ट करेंगे। मार्जिन के देखा जाए तो क्वेश्चन तीन ही है और आजकल मार्जिन में के क्वेश्चन आ रहे हैं। इट मीन्स अगर क्वेश्चन देखोगे तो एक एग्जाम में आया दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में और एक आया है जनवरी दो हज़ार इक्कीस में। मतलब भाई मार्जिन के क्वेश्चन, और एक तो मैंने स्टडी मटेरियल का है, तो एक क्वेश्चन मैं होमवर्क दूंगा, एक क्वेश्चन मैं करवाऊंगा, दो क्वेश्चन मैं करवाऊंगा, एक क्वेश्चन होमवर्क दूंगा। तो ये वाला क्वेश्चन मैं करवा रहा हूं और इस क्वेश्चन को अच्छे से समझाते हुए चलूंगा। सर ये क्वेश्चन कब आया था? दिसंबर दो हज़ार इक्कीस, दिख रहा है दिसंबर दो हज़ार इक्कीस एग्जाम में आया हुआ। पढ़ते क्या लिखा है, ऑन इकतीस आठ दो हज़ार इक्कीस mister R has taken, important है, लॉन्ग पोजीशन। लॉन्ग पोजीशन मतलब सर अपसाइड वेटिंग, प्राइस बढ़ने का। कितने लॉट लिए हैं सर? दो लॉट। कितने में? सत्रह हजार तीन सौ। इसका मतलब हम बैटिंग कर रहे हैं कि सत्रह हजार तीन सौ से बढ़ेगा प्राइस। और एक लॉट में कितना निफ्टी होता? बोले पचास यूनिट्स होते, एक लॉट में पचास units. Initial margin required ten percent of contract value. तो सबसे पहले साहब आपको निकालना पड़ेगा कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू। अपनी जो मेन कॉपी है ना उसमें करना कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू सत्रह हजार तीन सौ एक, तो कितने एक लॉट में कितना? पचास यूनिट, और लॉट कितने हैं? टू।
तो ये आ गया कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू सत्रह लाख तीस हजार, ठीक है। इनिशियल मार्जिन और मेंटेनेंस मार्जिन तो पहले निकाल के रखो, क्वेश्चन पढ़ेंगे ना, क्यों टेंशन ले रहा। और अब बात करते initial margin. Sir initial margin का तो आपने फॉर्मूला बताया बेटे, फॉर्मूला बताया वो तो तब जब स्पेसिफिक दस परसेंट वगैरह ना दिया हो तब, ना तो बोला दस परसेंट। तो सर सत्रह लाख तीस हजार का दस परसेंट मतलब one lakh seventy three thousand, बिल्कुल सही। और मेंटेनेंस मार्जिन अस्सी percent of initial margin, one lakh seventy three thousand का अस्सी परसेंट। सर तो ये आ गया one lakh thirty eight thousand four hundred. कोई दिक्कत है कि सर? कोई दिक्कत नहीं। मुझे दो चीजें चाहिए था, मुझे दो चीजें मैंने निकाल कर रख दिया, एक ये चाहिए था इनिशियल मार्जिन और एक ये चाहिए था मेंटेनेंस मार्जिन। चलिए अब आगे, हाँ अभी क्वेश्चन पढ़ा ही नहीं। पाँच दिन का प्राइस दिया है, एक नौ, दो नौ, तीन नौ, चार पाँच सैटरडे संडे रहा होगा, छः और सात, ठीक। प्राइस सत्रह हजार तीन सौ से सत्रह हजार तीन सौ चालीस हो गया, एक सौ अस्सी हो गया, अभी कम ज्यादा बताएगा। मांग क्या रहा जरा देखते हैं। You are required to prepare a statement showing the daily balance in the margin account and payment on margin call if any. हमें मार्जिन अकाउंट बनाना पड़ेगा और आपका पोजीशन कौन सा है? सर लॉन्ग पोजीशन है। मार्जिन अकाउंट कैसे बनाया जाता है, क्या फॉर्मेट है वो मैं बताऊँगा, ठीक। और आपको डेली बैलेंस भी निकाल कर दिखाना होगा। तो चलो काम करें, मेरे साथ साथ बनाओगे बेटे। मार्जिन अकाउंट आपका पोजीशन कौन सा है? लॉन्ग लिख लेता हूँ, कभी कभी मैं यहाँ भूल जाता हूँ।
एक तो यहाँ जाएगा डेट, ठीक है, एक कॉलम आएगा डेट का, एक यहाँ जाएगा क्लोजिंग प्राइस, जो भी प्राइस हुआ होगा। यहाँ प्रॉफिट लॉस कैलकुलेट करेंगे, कितनी जगह में प्रॉफिट लॉस, और यहाँ मार्जिन कॉल, और यहाँ क्लोजिंग बैलेंस। सुनो, अगर मार्जिन विड्रॉल का भी लिखा रहता तो हम मार्जिन विड्रॉल वाला कॉलम यहाँ बना देते, पर ऐसा कुछ लिखा नहीं। तो सर लिख ले क्या, यस, जाएगा date, closing price of share, closing price, share का प्राइस, और यहाँ क्या जाएगा प्रॉफिट लॉस, और यहाँ मार्जिन कॉल, और यहाँ ब-, मार्जिन बैलेंस, बैलेंस लिख दूं चलेगा, ठीक है। इनिशियल मार्जिन जिस दिन था सत्रह हजार तीन सौ इकतीस आठ की बात है, सबसे पहला वो वाली डेट लिखना पड़ेगा आपको, इकतीस आठ। ईयर लिखना जरूरी है कि सर नहीं है, पर चलो कर ही देते। कहाँ है आखिर शीट, ये इकतीस आठ इक्कीस, उस दिन प्राइस कितना था सत्रह हजार तीन सौ जब कॉन्ट्रैक्ट किया। जब कॉन्ट्रैक्ट किया तो प्रॉफिट लॉस कुछ भी नहीं और मार्जिन कॉल भी कुछ नहीं, लेकिन हमने जो इनिशियल मार्जिन कैलकुलेट किया one lakh seventy three thousand, वो लिखना पड़ता है यहाँ, ठीक है, ठीक है सर। अगली डेट सर दो एक नौ दो हजार इक्कीस, एक नौ इक्कीस, नौ एक नौ इक्कीस, क्या प्राइस हो गया सत्रह हजार तीन सौ चालीस। तो क्या बढ़ गया, प्रॉफिट है, यस, कितने का चालीस इंटू कितना यूनिट पचास इंटू लॉट साइज कितना दो, चालीस इंटू पचास इंटू टू, सर चार हजार का प्रॉफिट है। प्रॉफिट है तो ऐसे ब्रैकेट माइनस नहीं दिखाऊंगा, अगर लॉस होता तो माइनस, ये बढ़ा ना तो प्रॉफिट है। तो टोटल मिलाकर अब मेरा मार्जिन कितना हो गया plus sir one lakh seventy seven thousand.
चालीस कहाँ से आया पता लगा ना आपको। चाहो तो आप ऐसा भी कर सकते हो, सत्रह हजार तीन सौ चालीस माइनस सत्रह हजार तीन सौ। हाँ, अगर आप आंसर की बात करो उन्होंने ऐसा किया हुआ है तो आप भी ऐसा कर लेना। सर आप भी करोगे कि चलो मैं भी करता हूँ। अगले दिन प्राइस क्या हो गया सर, सोलह हजार नौ सौ नहीं सत्रह हजार एक सौ अस्सी। कौन सी डेट? दोनों दो नौ इक्कीस। अब प्राइस हो गया सत्रह हजार एक सौ अस्सी, सत्रह हजार एक सौ अस्सी। क्या ये कम हो गया? यस। कैसे करोगे? सत्रह हजार एक सौ अस्सी माइनस सत्रह हजार तीन सौ चालीस इंटू पचास इंटू टू, ठीक है। माइनस में आया तो लॉस, ऐसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं है भाई, है ना। पता लगा शॉर्ट पोजीशन रहा तो, तो कॉमन सेंस लगाओ फॉर्मूले पे। अच्छा, सत्रह हजार एक सौ अस्सी से हो गए सत्रह हजार तीन सौ चालीस माइनस सत्रह हजार तीन सौ इंटू पचास इंटू टू, सर सोलह हजार रुपये का लॉस है, माइनस ब्रैकेट भी लगा सकते हो आप, ठीक है, माइनस सोलह हजार। तो अब बैलेंस कितना बचा है? One lakh seventy seven thousand minus सोलह हजार, one lakh sixty one thousand, one lakh sixty one thousand. मैं मेंटेनेंस मार्जिन लिख देता हूँ, नहीं तो मैं भूल जाऊंगा। One thirty eight four hundred, मतलब इससे कम जाएगा तो दिक्कत में पड़ेंगे हम लोग, ठीक है सर। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं, आगे चलेगी। यस, अगला प्राइस होगा सोलह हजार छह सौ नब्बे, तीन नौ को, तीन नौ इक्कीस, सोलह हजार छह सौ नब्बे, सोलह हजार नौ सौ नब्बे, तो सोलह हजार नौ सौ नब्बे माइनस सत्रह हजार एक सौ अस्सी इंटू पचास इंटू टू, उन्नीस हजार का लॉस है, plus one lakh sixty one thousand, one lakh forty two thousand. क्या अभी भी मार्जिन कॉल किया जाएगा? नहीं सर, चल जाएगा इतना तो one lakh forty two thousand. अब आगे चले, अगली डेट छः नौ इक्कीस, छः नौ इक्कीस, सोलह हजार नौ सौ, सोलह हजार नौ सौ माइनस सोलह हजार नौ सौ नब्बे इंटू पचास इंटू टू, नौ हजार का लॉस। अब 142 से 9000 माइनस करो, one lakh forty two thousand minus नौ हजार, तो यार one lakh thirty three thousand आया भाई। और हमें क्या करना है, हमें तो वापस वन लाख, ये तो one thirty eight four hundred से कम हो गया, तो क्या मार्जिन कॉल करना पड़ेगा? यस। कितना मार्जिन कॉल करना पड़ेगा, कितना मार्जिन, देखना ध्यान से, मार्जिन कॉल कैसे होगा। जब मैंने 142 से 9 माइनस किया तो मेरा बैलेंस कितना दिख रहा है, one lakh thirty three thousand. क्या one thirty eight four hundred से कम हो गया? हाँ, मेंटेनेंस से कम हो गया, तो आपको मार्जिन कॉल करना पड़ेगा। और कहाँ तक मा-, कॉल करना पड़ेगा, 173, तो माइनस one lakh seventy three thousand, तो आपको चालीस हजार रुपये मार्जिन बुलवाना। ठीक है, ठीक है, तो वापस आपके पास मार्जिन कितना आ गया, one lakh seventy three thousand. ये इंपॉर्टेंट है, ये 4000 में गलती हो सकती है। अगले दिन प्राइस सात नौ, सत्रह हजार एक सौ बीस, तो सत्रह हजार एक सौ बीस माइनस सोलह हजार नौ सौ इंटू पचास इंटू टू, ये तो बड़ा फायदा है, तो बाईस हजार का फायदा है, plus one lakh seventy three thousand, तो वन लाख नाइन्टी फाइव थाउजेंड। और, और भी प्राइस है कि नहीं, बस यहीं तक, यहीं तक है, तो यहाँ क्लोज कर लेते हैं। यही कहलाता है आपका मार्जिन अकाउंट। बस यही फॉर्मेट रहेगा। बस कहीं अगर मार्जिन, अ, विड्रॉल की बात होगी तो यहाँ कहीं आ जाएगा, पर मार्जिन विड्रॉल वाला कोई क्वेश्चन आया ही नहीं आज तक। ठीक है, point number 2, compute the gain और loss to if contract uh contract squared off on 7/9। Contract squared off की बात समझ रहे हो, क्या बोला है क्वेश्चन सुनो, बोल रहा है पॉइंट नंबर 2, बोले प्रॉफिट गेन और लॉस बताइए। अगर कॉन्ट्रैक्ट स्क्वायर ऑफ कर रहे हो, मतलब सौदा काट रहे हो, और कब काट रहे हो, बोले 7/9 को आप सौदा काट रहे हो, और 7/9 को प्राइस क्या है, 7/9 का ये प्राइस है, यहाँ सौदा काट रहे हो, तो आप बोले प्रॉफिट लॉस बताओ। प्रॉफिट लॉस एक बार बताओ, आप, आप जो है, क्या नाम है भाई इसका, sir mister R, mister R जो है वो मार्जिन जब यहाँ सौदा काटेगा ना तो स्टॉक एक्सचेंज उसका margin one lakh ninety five thousand minus कर देगा।
अच्छा सर, तो ये मार्जिन विड्रॉ कर सकते हैं? यस, लास्ट में तो विड्रॉ जितना भी है वो सब हमारा है। ठीक है सर, तो सर स्टार्ट करें कि प्रॉफिट लॉस निकालना है। जैसे ये कौन सा है एंडिंग मार्जिन और ये कौन सा है बिगिनिंग मार्जिन। ठीक है, तो इनिशियल मार्जिन भी बोल सकते हैं, तो करें दो तरीके हैं। Point number two, calculation of profit और लॉस। एंडिंग मार्जिन कितना मार्जिन हमें वापस मिल जाएगा sir? One lakh ninety five thousand minus initial margin कितना जमा किया था वन लाख सेवेंटी थ्री थाउजेंड। तो ये क्या आ जाता आपका प्रॉफिट आ जाता हंड्रेड परसेंट। सर बाईस हजार रुपये का प्रॉफिट आ जाता, पर कहीं मार्जिन कॉल तो नहीं हुआ है? यस, तो मार्जिन कॉल वो भी माइनस करना पड़ेगा फिर। और मार्जिन कॉल कितने का हुआ? चालीस हजार। तो प्रॉफिट की अपेक्षा यहाँ क्या आ गया लॉस, कितने का लॉस आ गया? अठारह हजार। ठीक है, हालाँकि बड़ा आसान काम था प्रॉफिट लॉस निकालना। सुनना ध्यान से, मैं क्या बोला, यहाँ प्राइस क्या था सत्रह हजार तीन सौ। आपको क्या लग रहा था प्राइस बढ़ेगा, और प्राइस हो कितना गया सत्रह हजार एक सौ बीस। आप बीच का देख ही क्यों रहे हो, आप सीधा लास्ट का देखो, खत्म करो कहानी। सत्रह हजार तीन सौ से सत्रह हजार एक सौ बीस हो गया। तो सुनो, मैं ऐसे भी निकाल सकता था अल्टरनेटिव, सत्रह हजार एक सौ बीस हो गया और पहले कितना था जब कॉन्ट्रैक्ट हुआ सत्रह हजार तीन सौ इंटू पचास इंटू टू। पचास क्या है नंबर ऑफ यूनिट्स, टू क्या है नंबर ऑफ लॉट्स।
लॉस दिखाई दे रहा है। अठारह हजार का लॉस। पर सर तो ऐसे कर लेते हैं, इतना सब कुछ ऐसे कर सकते थे, पर आईसीएआई ने ऐसे ही बनाया है सॉल्व करके, तो हम ऐसे ही करेंगे। देखो शॉर्टकट तो बहुत सारी चीजों का है मेरे पास, तो शॉर्टकट से कुछ होना नहीं है भाई, नंबर चाहिए। अब मैं हाथ जोड़ के विनती कर रहा हूं, जैसा आईसीएआई कर रहा वैसे करो। शॉर्टकट तो मैं तो कैलकुलेटर से, क्या हमें प्रॉफिट लॉस निकालने के लिए ये सब बनाने की जरूरत है? नहीं। हालांकि ये बनाना ही पड़ता, क्योंकि उसने बोला डेली बैलेंस बताओ करके बनाना पड़ता, पर सिर्फ प्रॉफिट एंड लॉस बोलता तो भी मैं, मुझे सिर्फ प्रॉफिट लॉस पूछता ना तो मैं ये नहीं बनाता। सत्रह हजार तीन सौ माइनस सत्रह हजार एक सौ बीस इंटू पचास इंटू टू, सीधा आंसर आ जाता, ठीक है। पर आईसीएआई क्या किया, बोले प्रॉफिट और लॉस भी पूछ रहा तो पहले ये प्रॉपर बना रहा और उसके बाद प्रॉफिट लॉस निकाल रहा। जैसे अगर मैं इस पे आ जाता हूं, पॉइंट नंबर थ्री, वन और टू हो गया, थ्री जरा पढ़ते फिर समझते कि क्या है। थ्री में बोल रहा है what would be the gain और loss if mister R had taken, अगर शॉर्ट पोजीशन होता तो क्या होता, और सिर्फ क्या निकालना है, गेन और लॉस, सिर्फ इतना ही क्वेश्चन है। अगर इतना क्वेश्चन है तो सत्रह हजार एक सौ बीस माइनस सत्रह हजार तीन सौ, शॉर्ट पोजीशन आप चाहते थे कि सत्रह हजार तीन सौ से कम हो जाए और सत्रह हजार तीन सौ से कम हो गया, शॉर्ट पोजीशन है इंटू पचास इंटू टू, तो सर प्रॉफिट हो गया ना अठारह हजार का। क्यों टाइम पास करे, और हमको मालूम है एक का प्रॉफिट है तो दूसरे का तो लॉस ही होगा, या दूसरे का लॉस है तो एक का प्रॉफिट होगा, यस। पर अगर इंस्टीट्यूट ने जो सॉल्व कर रखा है भाई साहब, उन्होंने प्रॉपर स्टेटमेंट फिर से बनाया। अगर मैं ना बनाऊं, छोटी सी चीज है, अगर मैं ना बनाऊं तो आंसर तो आ गया ना सर। अगर मैं ना बनाऊं तो हो सकता है कि जो पेपर चेक कर रहा है वो नंबर ना दे। सर कहना क्या है, बना लो भाई, मुश्किल तो है नहीं है, टाइम ही लगेगा, तो एक बार कॉपी उठाते बनाते। आपकी बार कौन सा पोजीशन लेना, शॉर्ट पोजीशन लेना। पॉइंट नंबर थ्री, तो मार्जिन अकाउंट बोला भी नहीं है यार, आप सही में मैं क्या कर लूं। देखो पास होना भाई तो मैं जैसा बोल रहा हूं वैसे करो बस। मार्जिन अकाउंट कौन सा पोजीशन, शॉर्ट पोजीशन। अब थोड़े स्पीड से करते, ठीक है। मतलब आप क्या बोल रहे हैं, सत्रह हजार तीन सौ से कम।
पता है आपको, एक तो डेट आएगा, ठीक है, एक आएगा क्लोजिंग प्राइस, इधर प्रॉफिट लॉस, एक कॉलम आ जाएगा मार्जिन कॉल, और एक क्या आ जाएगा बैलेंस। चलो इस बहाने याद तो हो जाएगा column. Date, closing price of share, profit loss, margin call, और यहाँ क्या जाएगा बैलेंस। इकतीस आठ, one lakh seventy three thousand. ठीक है, ठीक है सर, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं। एक नौ, रेट क्या हो गया? तो सत्रह हजार तीन सौ चालीस। अब भाई साहब होना इसमें क्या कर रहा है, दिस माइनस दिस नहीं करना, दिस माइनस दिस कर रहा, कैसे भी कर लो ना यार, ठीक है। हमको तो ये दिख रहा है ना यार, कॉन्सेप्ट की बात है, क्या प्राइस बढ़ रहा है, यस, और आपका पोजीशन कौन सा है, शॉर्ट, प्राइस बढ़ने से लॉस। आप ये माइनस ये करो या ये माइनस ये करो, हमको कोई फर्क नहीं पड़ता। पर चलो आईसीएआई के हिसाब से करते हैं। सत्रह हजार तीन सौ माइनस सत्रह हजार तीन सौ चालीस इंटू पचास इंटू टू, चार हजार का loss. Sir one lakh sixty nine thousand. ठीक है, अगला प्राइस क्या होगा? दोनों सत्रह हजार एक सौ अस्सी, तो सत्रह हजार तीन सौ चालीस माइनस सत्रह हजार एक सौ अस्सी पचास इंटू सत्रह हजार तीन सौ चालीस माइनस सत्रह हजार एक सौ अस्सी इंटू पचास इंटू टू, सोलह हजार प्रॉफिट है, plus one lakh sixty nine thousand, one lakh eighty five thousand. अगला प्राइस तीन नौ इक्कीस, तीन नौ दो हजार इक्कीस, सोलह हजार नौ सौ नब्बे, तो सत्रह हजार एक सौ अस्सी माइनस सोलह हजार नौ सौ नब्बे पचास इंटू टू, तो उन्नीस हजार का फायदा plus one lakh eighty five thousand, two lakh four thousand. Price क्या हो गया? सोलह हजार नौ सौ, तीन नौ के बाद छः नौ, सोलह हजार नौ सौ नब्बे माइनस सोलह हजार नौ सौ इंटू पचास इंटू टू, नब्बे इंटू पचास इंटू टू, नौ हजार, दस, दो लाख चार हजार, दो लाख तेरह हजार। ठीक, अगला प्राइस सत्रह एक सौ बीस, सात नौ, तो सर सोलह हजार नौ सौ माइनस सत्रह हजार एक सौ बीस इंटू पचास इंटू टू, बाईस हजार का loss, one lakh ninety one thousand. ठीक है, ये स्टेटमेंट अगर मुझे, मैं ये सजेस्टेड नहीं देखा होता ना, मैं ये स्टेटमेंट बिल्कुल नहीं बनाता। सीधी मांगा नहीं है, क्यों बना है, पर चलो सजेस्टेड का ये आंसर है। प्रॉफिट लॉस निकाल ले, क्या है, कैलकुलेशन ऑफ प्रॉफिट और लॉस।
Ending margin one lakh ninety one thousand minus initial margin one lakh seventy three thousand, profit अठारह हजार, और कोई मार्जिन कॉल है ही नहीं तो प्रॉफिट हो गया इसको अठारह हजार। ठीक है, ठीक है, चलो जी जल्दी जल्दी चलते हैं। और ये वाला क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क देने जा रहा हूं, और इसमें सुनो, क्लोजिंग बैलेंस जो मांगा है ना, अगर आपका लॉन्ग पोजीशन है तो डेली क्लोजिंग बैलेंस मतलब और शॉर्ट, मतलब आपको इस बार स्टेटमेंट बनाना ही पड़ेगा, और प्रॉफिट लॉस तो आप निकाल ही सकते, ठीक है। तो ये कब आया था? ये जनवरी 2021 में, प्लीज कर लीजिएगा, ठीक है। ये वन टू थ्री फोर और ये फाइव है, ठीक है, इसको सेट कर लीजिएगा, आपको करना। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर करवाना जरूरी है क्योंकि थोड़ा अलग है, दस मिनट का टाइम है, आराम से हो जाएगा, फिर ब्रेक ले लेंगे। क्योंकि ये कहाँ का क्वेश्चन है, आपके न्यू सिलेबस के स्टडी मटेरियल में है और प्रैक्टिस मैनुअल में भी था, तो ये क्वेश्चन करवाना जरूरी है। चलो जी, बाप रे बाप सर इतना सारा प्राइस है, चिंता मत करो, मैं आपको बता रहा हूं। Sensex future are traded at a multiple of fifty, मतलब पचास यूनिट्स लेना है एक कॉन्ट्रैक्ट में। Consider the following quotation of Sensex future in ten trading days during Feb two thousand nine. चार तारीख से अठारह तारीख का प्राइस दिया है। हाई हमारे काम का नहीं है, लो हमारे काम का नहीं है, हमारे काम का सिर्फ क्लोजिंग प्राइस रहता है, ठीक है, ठीक। तो जबरदस्ती इसके टेंशन में आप टेंशन में मत आ जाना इसके चक्कर में। आगे क्या दिया एक बार पढ़ लें। अभिषेक बॉट सिर्फ एक ही फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं ऑन फैब फोर को, ठीक है। फैब फोर का वैल्यू क्या है, क्लोजिंग वैल्यू ये दिया फैब फोर फैब का तीन हजार दो सौ छियानवे रुपये पचास पैसे। इसका क्या कर रहा है वो, बाई कर रहा है कि लॉन्ग है कि शॉर्ट पोजीशन है। लिखा है शब्द बॉट, बॉट का मतलब क्या होता है सर? बॉट का मतलब होता है प्राइस बढ़ेगा। कौन सा पोजीशन ले रहे हैं आप? लॉन्ग पोजीशन ले रहे हैं, ठीक है।
The, the average daily absolute change is 10,000 and standard deviation of change is 2,000। याद करो मैंने कहा था कि इनिशियल मार्जिन कभी ऐसे निकालने के लिए आ सकता है, और मेंटेनेंस मार्जिन है 75% ऑफ इनिशियल मार्जिन। आपको तो एक तो डेली बैलेंस निकालना है इफ एनी, बस प्रॉफिट लॉस तो पूछा ही नहीं, प्रॉफिट लॉस क्यों बनाएँगे हम लोग, डेली बैलेंस निकाल लेंगे। क्या ये क्वेश्चन आपसे हो जाएगा? हो तो जाएगा पर करवाऊँगा मैं। चलो सर तो करते फिर। सबसे पहले मार्जिन लिखोगे, initial margin mu plus mu plus 3 standard deviation. Mu का मतलब डेली एब्सोल्यूट चेंज कितना है, 10,000 प्लस 3 इंटू 2000, तो ये आ गया आपका 16,000 इनिशियल मार्जिन। और एक क्या निकालना हमको, मेंटेनेंस मार्जिन। मेंटेनेंस मार्जिन कितना है, 75% ऑफ इनिशियल मार्जिन, तो 16,000 का 75%, तो 12,000 रुपये। ये तो आपको निकालना ही पड़ेगा, इसके बिना काम नहीं हो सकता। ठीक है सर। अब क्या करना, अब मार्जिन अकाउंट बना लेते, बस खत्म कहानी। बहुत ज्यादा मुश्किल है क्या सर? बिल्कुल आसान। मार्जिन अकाउंट कौन सा पोजीशन है आपका? लॉन्ग। ये लिख लेता हूँ भाई, मुझे याद नहीं रहता एक्चुअली। याद रखना प्राइस बहुत सारा है, थोड़ा छोटा छोटा लिखोगे तभी काम चलेगा। एक तो जाएगा हमारा डेट, एक क्या आ जाएगा क्लोजिंग प्राइस, प्रॉफिट लॉस, आपको तो पता ही है, date, closing price, profit loss, मार्जिन कॉल और बैलेंस। डेट कब से स्टार्ट है? चार फेब से। एक बार लिख लूं किस बार, अच्छा यहाँ तो है चार फेब, चार फेब दो हजार नौ, तीन हजार दो सौ छियानवे रुपये पचास पैसे। ये देखो ना, और टेक्निकल कर रखा है, कितना जमा है सोलह और मेंटेनेंस कितना है बारह हजार। यहाँ तक ठीक है, फाइनल। चलिए आगे, चार दो के बाद सीधा का किस पे जाते हैं, पाँच दो दो हजार नौ। प्राइस कितना हो गया, तीन हजार दो सौ चौरानवे रुपये चालीस पैसे। तो लॉस हो गया, तो दिख रहा है loss three two nine four point four zero minus three two nine six point five zero into, एक ही कॉन्ट्रैक्ट है तो इंटू पचास, three two nine four point four minus three two nine six point five into पचास। सर एक सौ पाँच रुपये का लॉस है, ठीक है, is equal to minus एक सौ पचास प्लस सोलह हजार। तो सर यहाँ गया one five eight nine five. ठीक है सर, टाइम लगेगा पर हो जाएगा। अगला रेट मतलब सर पाँच दो के बाद क्या जाएगा, छः दो। रेट हो गया तीन हजार दो सौ तीस रुपये चालीस पैसे। तो यहाँ जाएगा तीन हजार दो सौ तीस, दो सौ चौरानवे, और कम हो गए तो हो जाने तो। तीन हजार दो सौ चौरानवे रुपये चालीस पचास इसी को three two three zero point four minus three two nine four point four into पचास, तो ये आ गया थर्टी टू हंड्रेड का लॉस एक साथ, गड़बड़ है नहीं वाकई, माइनस थर्टी टू हंड्रेड।
Plus five one five eight nine five, तो यहाँ आ गया ओहो अभी बारह हजार छः सौ पैंतीस। याद रखना बारह हजार से नीचे जाएगा तो फिर मार्जिन मंगवाना पड़ेगा। छः दो के बाद किस कौन सी रेट आ गई सर? सात फाइव दो हजार नौ। रेट कितना हो गया सर? Three two one two point three zero, तो three two one two point three zero और पहले था three two three zero point four zero into पचास। Three two three two one two point three minus three two three zero point four into पचास, नौ सौ पाँच रुपये का लॉस। अब आपका ये है बारह हजार six ninety five minus nine zero five, तो भाई साहब अब इनिशियल मार्जिन आपका मेंटेनेंस से भी कम हो गया, तो मार्जिन कॉल किया जाएगा कितना? ग्यारह हजार सात सौ नब्बे माइनस सोलह हजार, तो चार हजार दो सौ दस रुपये मार्जिन कॉल किया जाएगा। वापस यहाँ कितना आ जाएगा? सोलह हजार। इसको बोलते हैं वेरिएशन मार्जिन। ठीक है, आगे चले सात दो के बाद दस दो, दस दो दो हजार नौ, ये हो गया तीन हजार दो सौ सड़सठ रुपये पचास पैसे। तो तीन हजार दो सौ सड़सठ रुपये पचास पैसे माइनस बढ़ गया इस बार प्रॉफिट है तीन हजार दो सौ बारह रुपये तीस पैसे इंटू पचास, दो हजार सात सौ साठ प्लस सोलह हजार, अठारह हजार सात सौ साठ। ठीक, अगली रेट ले लो। यस सर, ग्यारह दो, बस खत्म हो रहा है, ग्यारह से अठारह तक पहुंचना सर टाइम है अभी। ग्यारह दो दो हजार नौ, तीन हजार दो सौ तिरसठ अस्सी पैसे, तो तीन हजार दो सौ तिरसठ रुपये अस्सी पैसे, और पहले था तीन हजार दो सौ सड़सठ रुपये पचास पैसे इंटू पचास, थ्री लॉस है। यस, वन एटी वन।
तो सर ये अठारह हजार पाँच सौ पचहत्तर। जबरदस्ती का कैलकुलेशन दिया, पॉइंट में दे रखा है यार, गलत बात है। बारह दो दो हजार नौ, तीन हजार दो सौ बयानवे रुपये, तो तीन हजार दो सौ बयानवे रुपये माइनस तीन हजार दो सौ तिरसठ रुपये अस्सी पैसे इंटू पचास, three two nine two minus three two six three point eight into पचास, तो चौदह सौ दस का प्रॉफिट है, प्लस अठारह हजार पाँच सौ पचहत्तर, ये आ गया सर one nine nine eight five. बारह के बाद चौदह दो, three three zero nine, three three zero nine point three zero, तो आ जाएगा three three zero nine point three zero minus three two nine two point double zero into fifty. Sir ये भी प्रॉफिट है, yes. Three three zero nine point three minus three two nine two into fifty, eight sixty five plus one nine nine eight five, तो सर ये आ गया two zero eight five zero. अब कौन सी डेट, अब दो ही बची है, एक है सत्रह फेब दो हजार नौ, प्राइस हो गया three two seven eight point three, three two five seven, sorry point eight zero, तो three two five seven point eight zero minus three three zero nine point three zero into fifty, three two five seven point eight minus three three zero nine point three into fifty, तो यहाँ लॉस है minus two five seven five का।
तो सर ये आ गया one eight two seven five. Thank God last अठारह फेब दो हज़ार नौ, रेट हो गया three one zero two, three one zero two point six zero. ये जो दो कॉलम है ना, इसको कट ही कर देना, क्योंकि मुझसे क्या गलती हो रही है मुझे ये देखना चाहिए, मैं ये देख लेता हूँ फर्स्ट कॉलम का, वो मुझसे गलती हो रही है। ठीक है सर, तो three one zero two point six zero minus three two five seven point eight zero into fifty, तो three one zero two point six minus three two five seven point eight into fifty, तो ये आ गया minus seven seven six zero plus one eight seven two seven five, two seven five. फिर मार्जिन कम हो गया तो फिर मंगवाना पड़ेगा माइनस सोलह हजार, तो मार्जिन मंगवाना पड़ेगा पाँच हजार चार सौ पचासी, तो वापस कहाँ आ गया सोलह हजार। ठीक है, प्रॉफिट लॉस मांगा नहीं मांगा तो भी हम निकालते हैं। एक बार सर चेक कर लो, चार हजार दो सौ दस और पाँच हजार चार सौ पचासी, इधर सोलह हजार, पंद्रह हजार, बारह हजार, सोलह हजार। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, कोई गलती नहीं है, मुझसे कैलकुलेशन मिस्टेक ज्यादा हो जाती है। ठीक, ये था मार्जिन, इसमें कैलकुलेशन ज्यादा था एक्चुअली, ये फ्रैक्शन में दे रखा था ना, इसी वजह से। तो ब्रेक ले लेते हैं, मार्जिन का एक क्वेश्चन पक्का पक्का करके जाना। अग, अगला ब्रेक के बाद ना हम पार्ट नंबर टू जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वैल्यूएशन ऑफ फ्यूचर करने जा रहे हैं। ठीक है, ब्रेक।